खुल जाएंगे तमाम वो रास्ते तो झंझटों से लड़ तो सही। खुल जाएंगे तमाम वो रास्ते झंझटों से लड़ तो सही, सब कुछ मिलेगा तुझे बस शिद्दत से अपने काम पर लग तो सही। प्रिय मित्रों, स्वागत है adhyatmaurjyotish के आज के राशिफल कार्यक्रम में। मित्रों, हम लोग सितंबर के महीने की कुछ ग्रह स्थितियों को लेकर बात कर रहे हैं और वृषभ राशि की हम आज के एपिसोड में चर्चा करेंगे, क्योंकि वृषभ राशि के लिए यह महीना कुछ विशेष करके कुछ विशेष अवसरों को लेकर के आ रहा है। राशिफल कार्यक्रम जब भी आप देखें, आज आपके लिए बहुत अच्छी खबर है, तो आप बहुत शिद्दत से इसको देखें और केवल शिद्दत से कार्यक्रम को देखें ही नहीं, कुछ इंप्लीमेंट भी करें जो मैं आपको बताने वाला हूं। क्रियान्वित उन कार्यों को करें और आपके लिए एक अच्छे अवसर की तलाश जो थी वो अब आ रही है सितंबर के महीने में। ग्रह स्थितियां सितंबर वालों के लिए देख लेते हैं। इससे पहले हम लोग चर्चा करेंगे, तो आगे बढ़ने से पहले एक निवेदन भी छोटा सा रहेगा। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं या आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके आगे बढ़िए। ग्रह स्थितियों पर एक बार नजर डाल लेते हैं। 16 तारीख सितंबर को आपका यहाँ पर सूर्य अपनी राशि से आगे बढ़ करके बुध की राशि कन्या राशि पर जाने वाले हैं। दूसरा, यहाँ पर शुक्रदेव बहुत ही अच्छी स्थिति में है 17 तक तो, हालांकि ये नीच के हैं, आपको इस काल के अंदर कुछ विषम परिस्थितियों का भी सामना हो सकता है, करना पड़ा होगा, लेकिन जब ये अपनी राशि तुला के अंदर आ जाएंगे तो मालव्य नाम का राजयोग का लाभ आपको मिलने वाला है। इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। मंगल वहीं अपनी शत्रुगत राशि मिथुन के साथ में अभी विराजित हैं और जबकि बुध अपनी कन्या राशि में आने वाले हैं। मिला जुला कर देखें तो वृषभ के स्वामी ही अपने 18 तारीख को मालव्य राजयोग बनाकर आपके तुला राशि में आ जाएंगे। हालांकि ये वृषभ राशि को ये लाभ नहीं मिलने वाला है इस राजयोग का, लेकिन ये आपके षष्ठम भाव के अंदर शुक्र पंचम से ट्रांजिट करके षष्ठम भाव में आ जाएंगे। हालांकि शुक्र का यहाँ पर आना आपके लिए अच्छा ही रहेगा, क्योंकि वो आपके लगन के स्वामी बनकर के स्वग्रही हुए हैं, अभी तक नीच के थे, तो आपके स्वास्थ्य में आ रही किसी प्रकार की समस्याओं से आपको हालांकि यहाँ पर निजात मिलता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि वो शुक्र अभी तक नीच के थे। कई तरह की भौतिक संसाधनों से जो संसाधन थे उनसे कहीं ना कहीं उनमें रुकावटें, अड़चने, व्यवधान जो यहाँ पर दिख रहे थे, तो अब उनकी ख्वाहिश यहाँ पर पूरी होती नजर आ रही है। शुक्र, सूर्य और बुध का पंचम भाव के अंदर एक अच्छी स्थिति में बुधादित्य योग का निर्माण यहाँ पर हो रहा है। जिन बच्चों का जन्म होने वाला है, सी सेक्शन से जन्म लेने वाले हैं, तो आप इस प्रकार की कुंडली भी उसके लिए डिजाइन कर सकते हैं जिसमें अच्छे राजयोग की संभावना हो। उसके लिए आपको एक अच्छे टाइमिंग चूज करना होगा जिसमें एक अच्छे लगन के हिसाब से ग्रहों को बैठा हुआ आप देख सकते हैं।
शनि भी हालांकि यहाँ पर दशम में सस महापुरुष राजयोग का भी लाभ आपको मिलता बना जा रहा है। बहुत अच्छी बात यह है कि नए कार्यों की शुरुआत आप यहाँ पर कर सकते हैं। कर्म इस बड़ी प्रबल स्थिति में है, नए काम की आपका आपका रुझान बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। किसी नए स्टार्टअप को शुरू करने का प्रयास आपका था तो वो यहाँ पर पूरा होता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि एकादश भाव के अंदर राहु बने हुए हैं, एकादश में राहु धन अच्छा देने का भी काम करते हैं, यह मीन राशि के, इसलिए और भी अच्छी बात है। शुक्र के साथ हालांकि अभी केतु है प्रारंभिक स्थिति तक, तो जब तक ये स्थिति बनी हुई है थोड़ा सा यहाँ पर अच्छा नहीं है, लेकिन जैसे यहाँ से परिवर्तन होकर षष्ठम भाव में जाएंगे तो ये भी आपके लिए अच्छा है। शिक्षार्थियों के लिए खासकर सत्रह सत्रह तारीख तक यानी सत्रह सितंबर तक कहीं ना कहीं पढ़ाई से मन उचट सकता है, भ्रांति की स्थिति बनी रह सकती है, अंडरस्टैंडिंग टीचर के साथ, माँ बापों के साथ थोड़ा कम हो सकती है। और शिक्षार्थी और शिक्षकों के बीच में भी कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा मतभेद उत्पन्न कर सकता है, तो इसको भी हमें समझना होगा। एक बात मैं आगे बढ़ने से पहले और भी आपको समझा दूं, कई बार हमें लगता है कि हम आपकी राशि नहीं आपकी कुंडली पर डिस्कस कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ये राशि पर संभावनाएं हैं, ये राशि पर होने वाले ग्रह परिवर्तन के प्रभाव पर चर्चा है। इसलिए विस्तार से राशिफल कार्यक्रम को देख करके आप अपनी कुंडली के साथ उसको टच करके देखें तो काफी कुछ क्लियर होता हुआ नजर आएगा। कुछ विशेष कार्य कर रहे हैं, कुछ विशेष आप काम करना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, कोई आप जो है किसी नए कार्य की अगर अगर आप बढ़ रहे हैं तो उसके लिए आप परामर्श ले सकते हैं, अच्छे ज्योतिर्विदों से मिलकर के आप अपनी कुंडली के अनुसार चर्चा कर सकते हैं उस पर आगे। यहाँ पर हम लोग देखें व्यापारी वर्ग के लिए हो तो उनके लिए बिजनेस व्यापार की अच्छी संभावनाएं सितंबर में नजर आ रही हैं, खासकर अठारह के बाद एक अच्छी स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। बुध भी अच्छी स्थिति में यहाँ पर दिख रहे हैं। फिलहाल केंद्र में देवगुरु बृहस्पति हैं, केंद्र त्रिकोण में आपके शुक्र हैं और केंद्र स्थान में सूर्य, बुध और शनि बैठे हुए हैं। केंद्र में खासकर आपके चार चार ग्रह हैं जो आपको अच्छे लाभ यहाँ पर दे सकते हैं। एक सावधानी आपको बनाकर रखनी है, जल्दबाजी में कोई स्टेप ना लें, जल्दबाजी में कोई काम ना करें, थोड़ा वाणी का संयम बनाकर रखें, क्योंकि मंगल आपके यहाँ पर शत्रु राशि का होकर के बैठे हुए हैं। हो सकता है आपकी वाणी से कोई वाद विवाद और बड़े लड़ाई झंझट, बड़े झगड़े बढ़ सकते हैं और उसका परिणाम कुछ भी हो सकता है। भाग्य फिलहाल आपके पक्ष में खड़ा है। भाग्य शनि अपने स्वग्रही होकर के दसम भाव में जो आपको कर्म भी कराएंगे और भाग्य भी आपका साथ रहेगा, तो दोनों चीजें हो तो आप समझ सकते हैं बहुत अच्छा लाभ यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ रहा है। घर जो गृहस्थियां हैं, गृहस्थ घर गृहिणियां हैं, उनका भी अच्छा समय यहाँ पर व्यतीत होने वाला है। खासकर अगर जिन लोगों की कुंडली में शनि खराब है, जिनके पार्टनर की कुंडली में शनि खराब है, उनका थोड़ा सा यहाँ पर मतभेद, लड़ाई, झंझट, व्यवधान आदि इस प्रकार की समस्याएं भी देखी जा सकती है। हालांकि घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपको शनि चालीसा आदि का पाठ करना चाहिए। हनुमान चालीसा पुरुष वर्ग खासकर उसको नियमित पाठ करें तो बहुत अच्छा रहेगा। और सितंबर का महीना मिला जुला करके आपके लिए काफ़ी अच्छी संभावनाओं को लेकर आ रहा है। तो मिलते हैं फिर अगले कार्यक्रम के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। महादेव।